पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि prove the following by using the principle of Mathematical Induction for n is equal to natural number, मतलब नेचुरल नंबर के लिए प्रूव करना है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि ये दिया है one plus three plus three square plus so on. देखिए इसमें nth term लिखना जरूरी है, इन्फिनिटी के लिए चेक नहीं हो पाएगा भाई, ठीक है। और nth term यहाँ लिखा हुआ है three to power n minus one. कभी कभी ये क्या करते हैं, nth term नहीं लिखते हैं, तो फिर उस सीरीज को पहचान के आपको एन टर्म लिखना पड़ेगा। Is equal to three to power n minus one by two, three to power n minus one by two, क्या लिख रहा हूँ, बाई टू। ये क्वेश्चन नंबर वन है, इसी को प्रूफ करना है कि ये एन की हर वैल्यू के लिए सही है। अच्छा, ये R.D.SHarma का थर्ड क्वेश्चन भी है, ये क्वेश्चन R.D.SHarma का थर्ड क्वेश्चन भी है, ठीक है। R.D.SHarma में जो एक्सरसाइज डिस्कस की जाएगी, पहले एक ही एक्सरसाइज उसमें है मेन, उसका थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। इसलिए ध्यान रखिएगा कि चूंकि R.D.SHarma के भी वीडियो हम बना रहे हैं, तो जब R.D.SHarma वीडियो बनाया जाएगा तो ये क्वेश्चन वहाँ पर आपको मिलेगा, ठीक है। देखिए क्या तरीका होता है। स्टेप वन, यानी एनसीईआरटी का पहला क्वेश्चन, आरडी का थर्ड क्वेश्चन। स्टेप वन का तरीका क्या हमने बताया था, for n is equal to one, यानी n is equal to one पे इस एक्सप्रेशन को चेक करो सही है गलत है। तो n is equal to one पे जो लेफ्ट हैंड साइड होगा उसमें हम क्या करेंगे, वन बोले तो एक स्टेप, ये स्टेप, तो एल एच एस की वैल्यू क्या है वन, और आर एच एस की वैल्यू क्या है, ये तो एल एच एस हो गया, आर एच एस में एन को वन रख दो, तो आर एच एस में एन को वन रखोगे तो यहाँ से एन की वैल्यू वन रख के देखो क्या आएगा, three to power one minus one by two, तो टू बाई टू वैल्यू क्या आ गई वन। तो आपने क्या देखा कि एल एच एस और R H S is equal to L H S is equal to R H S है। सो देखिए जो स्टेटमेंट हम एक क्वेश्चन में लिख रहे हैं तो same statement will be in all the questions, so in all the question I will not write the statement, ठीक है। So this is true, this statement, इसको स्टेटमेंट कहते हैं, statement is true for n is equal to one. तो हम मान, मान नहीं लेते, प्रूफ किया है कि one is n is equal to one के लिए ये सही है, ठीक है। पहला हो गया। अब क्या करेंगे, दूसरे स्टेप में इसको n is equal to k, कोई जनरल वैल्यू हमने ले लिया और उसके लिए हमने कहा सही है, मतलब प्रूफ नहीं करेंगे, वो हम पहले से सही मान लेंगे कि ये गलत नहीं है, सही लिखा हुआ है। तो स्टेप टू पे क्या करना है, स्टेप टू, हमने मान लिया कि let for n is equal to k statement one, statement one is true. हमने कहा कि n is equal to k के लिए सही है, प्रूफ नहीं कर रहे हैं। तो n को k रखो तो क्या आएगा, ये ये हो जाएगा आपका one one plus three plus three square up to so on, three to power n को k रखेंगे तो k minus one is equal to three to power k minus one by two. इसको आप सही मान रहे हैं, and you are not suppose to prove this statement, you are assuming that it is true for n is equal to k. इसके बाद अगले स्टेप में क्या करेंगे, अगले स्टेप में हम a n is equal to k के जस्ट बाद जो नंबर आएगा, मैं नेचुरल नंबर में जस्ट बाद नंबर कैसे निकालते हैं, वन प्लस कर दो। अब हम क्या करेंगे, for n is equal to k plus one, हम n को k प्लस वन लेंगे, ठीक है। जो स्टेटमेंट वन है उसमें n की जगह k प्लस वन रखेंगे और इस एक्सप्रेशन का इस्तेमाल करेंगे, और ये स्टेटमेंट में n की जगह k प्लस वन अपने आप आना चाहिए। तो क्या करेंगे, taking L H S, taking left hand side of statement one, statement one का हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया for n is equal to k plus one. किसके लिए लिया हमने, n is equal to k plus one के लिए लिया, यानी जहां पर n है वहां k प्लस वन कर दो। पूरे स्टेप लिखिए, k प्लस वन टर्म लिखिए, तो यहाँ क्या आपको मिलेगा, one plus three plus three square plus three cube. Last step क्या आएगा, देखो n को जब k प्लस वन लिखोगे तो ये हो जाएगा k plus one minus one, यानी थ्री टू पावर k आएगा। अच्छा, इसके पहले चूंकि k प्लस वन के पहले कौन आ रहा है, k, तो इसके पहले का स्टेप भी लिखना पड़ेगा। तो आप क्या देख रहे हैं कि इधर जाने पर जो पावर बढ़ रही है, उधर आने पर पावर माइनस होगी, तो इसके पहले टर्म क्या आएगा, three to power k minus one. अब जरा यहां से लेकर के यहां तक, यहां से लेकर के यहां तक देखो जरा, ये चीज सेम आ रही नहीं आ रही है। तो इसकी जगह आप क्या ले सकते हो, three to power k minus one by two. तो using equation two, using equation two, two का इसमें इस्तेमाल हम कर देते हैं, ठीक है। चलिए करिए टू का इस्तेमाल, इतना नोट करिए पहले, फिर आगे टू। तो यूजिंग इक्वेशन टू, टू का इस्तेमाल हम करते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, इसकी जगह क्या लिखेंगे, इसकी जगह लिखेंगे three to power k minus one by two, और इसके बाद क्या लिखा हुआ है, थ्री टू पावर के लिखा हुआ है। अब देखो इसको सॉल्व करके क्या आना चाहिए, इसको सॉल्व करके यहाँ n की जगह k प्लस वन अपने आप आना चाहिए। सॉल्व करिए जरा, देखिए यहाँ पर इस इक्वल टू करिए, यहाँ टू ले लीजिए, एलसीएम ले लिया, तो यहाँ क्या आएगा, three to power k minus one plus two into three to power k. अब देखिए two into three to power k plus three to power k add हो जाएगा, तो ये हो जाएगा three to power three into three to power k minus one by two. अच्छा, यहाँ पर थ्री टू पावर कितनी है, वन, ये दोनों मल्टीप्लाई में लिखे हुए हैं, तो मल्टीप्लाई होने पर पावर का क्या होता है, पावर ऐड हो जाते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, three to power k plus one minus one by two. अगर मैं एन को के प्लस वन इसके राइट हैंड साइड में रख देता तो वैल्यू क्या आती, सेम थिंग will come, यानी is equal to R H S. तो इसका मतलब क्या हुआ, तो आप कहेंगे इसका मतलब ये हुआ कि this statement is true for n is equal to k plus one also. This shows that, this shows that this statement is, this statement is true for n is equal to k plus 1 also. इसका मतलब 1 के लिए सही है, चेक कर लिया, 1 k के लिए सही है मान लिया, k plus 1 के लिए सही है चेक कर लिया, so it is true for all the values of n, so it is true for all the values of n, all the values of n. समझ में आ गई बात? तो।